जिंदगी वैसे ही बेकार चल रही है और अब ये हंटर और बेशर्म ओटीटी ऐप का बंद होना, भाई साहब ना जाने और क्या क्या होगा। तो गाइज आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में प्लेटफॉर्म से रिलेटेड अपडेट बताऊंगा और इसके साथ साथ पहरेदार सीजन फाइव के पार्ट टू का भी ट्रेलर रिव्यू हम लोग इसी वीडियो में करेंगे। तो चलिए अब फटाफट से करते हैं वीडियो को स्टार्ट। अब यहाँ पे जिनको लग रहा है बेशर्म और हंटर ऐप दोनों के दोनों मेंटेनेंस में गए हुए हैं, तो भाई आपका सोचना एकदम गलत है। क्यों? क्योंकि सीरीज रिलीज होते टाइम कोई भी ऐप मेंटेनेंस में नहीं जाता। और बात रही यहाँ पे बग की या फिर ग्लिच की, तो भाई ये भी पॉसिबल नहीं है कि इस ऐप में बग या फिर ग्लिच हुआ है। क्यों? क्योंकि भाई बग और ग्लिच एक दो घंटे में सॉल्व हो जाते हैं, इतना लंबा प्रोसेस बग या फिर ग्लिच को लेकर नहीं चलता। अब आप मुझसे पूछोगे तो भाई इस ऐप में हुआ क्या, तो यही जानने के लिए मैं भी हंटर वालों के पास गया था, लेकिन उनका रिप्लाई अभी तक नहीं आया है। अब यहाँ पे ढेर सारे यूट्यूबर इस ऐप से रिलेटेड वीडियोस डाल रहे हैं और बता रहे हैं कि ये हुआ ये हुआ। भाई उनकी बात मत मानो। क्यों? क्योंकि ऑफिशियल न्यूज़ अभी तक प्राइम प्ले वालों ने या फिर बेशर्म वालों ने या फिर हंटर वालों ने नहीं दिया। जहाँ तक कि मुझे लग रहा है जिस तरीके का इंटरफेस हम लोगों को ऐप के अंदर देखने को मिल रहा है, बार बार एरर आ रहा है, उससे लग रहा है गाइस चाहे तो ये काम गवर्नमेंट का है या फिर इनका ऐप हैक हो चुका है। दोनों में से एक चीज एकदम कंफर्म है, मुझे तो लग रहा है गवर्नमेंट का ही ये काम किया गया है। खैर देखते हैं आगे चल के क्या होता है। अभी आप लोगों के पास एक बैकअप है, वो है प्राइम प्ले। प्राइम प्ले पर पहरेदार का पार्ट टू आ रहा है और गाइज मजा आएगा। क्यों? क्योंकि इस पार्ट टू में हम लोगों को प्रिया गामरे देखने को मिल रही हैं, वो भी काफी लंबे टाइम तक हो सकता है ये हम लोगों को देखने को मिले। इस बार इस पार्ट टू में दीपक दस शर्मा से कोई भी नहीं बचेगा, फिर चाहे वो कोमल रुथाला हो, अनु मौर्य हो या फिर प्रिया गामरे हो, कोई भी बचने नहीं वाला, सबकी मार ली जाएगी, वो भी एकदम कहकर। कल है फ्राइडे और कल के दिन आप लोगों को ये सीरीज देखने को मिल जाएगी। प्राइम प्ले वालों ने कहा है हम लोग हंटर बेशरम पर सीरीज दे या ना दे, लेकिन प्राइम प्ले पर ज़रूर देंगे। तो गाइस कल आप लोगों को ये सीरीज आराम से देखने को मिल जाएगी प्राइम प्ले के ऐप पर। उम्मीद पूरी है इस सीरीज से कि प्रिया गामरे इस सीरीज में अच्छा करेंगी, लेकिन कितना अच्छा ये तो कल ही हम लोगों को पता चलेगा। मिलता हूँ आप लोगों से इस सीरीज की फुल रिव्यू को लेकर, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।